हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल knowledge11 में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं टॉप 30 GK/GS के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं टॉप 30 GK GK/GS के बारे में जो रिपीट बाय रिपीट हर एक एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, ये ऐसा क्वेश्चन है जो हर एक बार कहीं ना कहीं किसी ना किसी एग्जाम में रिपीट बाय रिपीट ये सवाल पूछे ही जाते हैं, जो आज के लिए हमारा बहुत ही खास है दोस्तों। किसी भी एग्जाम में ये सवाल पूछे ही जाते हैं। भरोसा नहीं है, video देख लो, सिर्फ स्केप मत करना। तो चलिए video को शुरू करते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, सबसे पहला हमारा सवाल है, सबसे पहला हमारा सवाल है, भारतीय संविधान की पहली बार कब संशोधित किया गया? तो दोस्त, तो दोस्तों भारतीय संविधान को पहली बार उन्नीस सौ पं-, 1950 में संविधान संशोधन हुआ। ये संविधान संशोधन कब हुआ दोस्तों? 1950 में। ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है दोस्तों कि भारत में पहली बार संविधान संशोधन कब हुआ था, तो ये हुआ था 1950 में। कब हुआ था दोस्तों? 1950। अगला रॉलेट एक्ट, अगला हमारा है दोस्तों रॉलेट एक्ट को किस वर्ष लागू किया गया था? रॉलेट एक्ट जो कि भारतीय के लिए एक अंधा कानून था उस टाइम में, यह कब लागू किया गया था? 1919 में। रॉलेट एक्ट कब लागू किया गया था? 1919 में। यह कैसा कानून था? तो यह एक अंधा कानून था। कैसा था दोस्तों? अंधा कानून था भारतीयों के लिए, क्योंकि इसमें अंग्रेज बिना किसी जांच पड़ताल के किसी भारतीय स्वतंत्रता सेनानी को उठा के जेल में डाल सकती थी, इसलिए इस कानून को अंधा कानून बोला गया। सवाल में यह भी पूछा जाता है कि अंधा कानून किसको कहा जाता है, तो अंधा कानून रॉलेट एक्ट को कहा जाता है। किसे कहा जाता है दोस्तों? रॉलेट एक्ट। अगला, महाराणा प्रताप बुलबुल किसे कहते थे? महाराणा प्रताप बुलबुल किसे कहते थे? बहुत सारे किताबों में आपने बुलबुल का नाम सुना है, तो महाराणा प्रताप बुलबुल अपने घोड़े को कहते थे। किसको बोलते थे दोस्तों? घोड़े को। महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम बुलबुल था। क्या था दोस्तों? बुलबुल। महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम क्या था दोस्तों? बुलबुल। अगला हमारा है दोस्तों, बक्सर इवांडर होलीफील्ड को किस नाम से जाना जाता है? बक्सर इवांडर होलीफील्ड को किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों बक्सर इवांडर होलीफील्ड को द रियल डील के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? The real deal. Boxer Evander Holyfield को किस नाम से जाना जाता है? The real deal. किस नाम से? The real deal.
गुप्त काल में कौन सी गुफाएं निर्मित की गई थी? गुप्त काल में कौन सी गुफाएं के निर्माण की गई थी? तो दोस्तों गुप्त काल में अजंता अजंता की गुफाएं के निर्माण की गई थी। गुप्त काल में कौन सी गुफाएं के निर्माण की गई थी? अजंता की गुफाएं में। कौन सी गुफा? अजंता की गुफा। गुप्त काल में कौन सी गुफाएं के निर्माण की गई थी? अजंता की गुफा की। सह्याद्री को और किस नाम से जाना जाता है? सह्याद्री जो पर्वत है दोस्तों, इसे और किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों सह्याद्री पर्वत को द वेस्टर्न घाट्स कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? The western Ghats. Sahyadri को किस नाम से जाना जाता है? The western Ghats. किस नाम से? The western Ghats. Bharat की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो दोस्तों भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला अरावली है। भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है दोस्तों? अरावली है। कौन सी है? अरावली पर्वत श्रृंखला है। भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला अरावली पर्वत श्रृंखला। आंध्र प्रदेश का लोक नृत्य क्या है? अगला हमारा है दोस्तों, आंध्र प्रदेश का लोक नृत्य क्या है? दोस्तों आंध्र प्रदेश का लोक नृत्य कुचिपुड़ी है। आंध्र प्रदेश का लोक नृत्य कौन सा है दोस्तों? कुचिपुड़ी। आंध्र प्रदेश का लोक नृत्य कुचिपुड़ी। कौन सा है दोस्तों? कुचिपुड़ी। आंध्र प्रदेश का लोक नृत्य कुचिपुड़ी। अगला, किस भारतीय ने प्रबुद्ध भारत पत्रिका शुरू की? किस भारतीय ने प्रबुद्ध भारत पत्रिका नाम किस भारतीय ने प्रबुद्ध भारत पत्रिका शुरू की? तो दोस्तों प्रबुद्ध भारत पत्रिका स्वामी विवेकानंद ने शुरू किया था। प्रबुद्ध भारत पत्रिका किसने शुरू किया था? स्वामी विवेकानंद। किसने किया था दोस्तों? स्वामी विवेकानंद। प्रबुद्ध भारत पत्रिका किसने शुरू किया था? स्वामी विवेकानंद। किसने किया था दोस्तों? स्वामी विवेकानंद। फेसबुक के संस्थापक कौन है? अगला हमारा है दोस्तों, फेसबुक के संस्थापक कौन है? तो दोस्तों फेसबुक के संस्थापक मार्क जुकरबर्ग हैं। फेसबुक के संस्थापक कौन है दोस्तों? Mark Zuckerberg. Facebook के संस्थापक कौन है दोस्तों? मार्क जुकरबर्ग। कौन है दोस्तों ये? Mark Zuckerberg.
शाहनामा किसकी कृति है? यानी शाहनामा के लेखक कौन है या शाहनामा किसकी कृति है? तो दोस्तों शाहनामा के लेखक फिरदौसी हैं। शाहनामा के लेखक कौन है दोस्तों? फिरदौसी। शाहनामा के लेखक फिरदौसी। शाहनामा किसकी कृति है दोस्तों? फिरदौसी की। भारत में सफेद क्रांति के जनक किसे कहा जाता है? भारत में सफेद क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? तो दोस्तों भारत में सफेद क्रांति का जनक डॉक्टर वर्जित कुरियन को। किसको कहा जाता है दोस्तों? डॉक्टर वी कुरियन, यानी डॉक्टर वर्जित कुरियन। भारत में श्वेत क्रांति के जनक डॉक्टर वर्जित कुरियन। भारत में श्वेत क्रांति के जनक डॉक्टर वर्जित कुरियन। रणथंभौर चीता शरण स्थल या रणथंभौर अभ्यारण्य कहाँ है? अनेकों तरह से क्वेश्चन हो सकता है दोस्तों। रणथंभौर चीता शरण स्थल कहाँ है या रणथंभौर चीता अभ्यारण्य कहाँ है? तो दोस्तों रणथंभौर चीता अभ्यारण्य ये है राजस्थान में। कहाँ है दोस्तों? राजस्थान में। रणथंभौर चीता अभ्यारण्य कहाँ है? राजस्थान में। कहाँ है दोस्तों? राजस्थान। टेलीफोन का आविष्कार किसने किया? अगला हमारा है दोस्तों, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया? तो दोस्तों टेलीफोन का आविष्कार अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने किया। किसने किया दोस्तों? Alexander Graham Bell. Telephone का आविष्कार किसने किया? Alexander Graham Bell. Telephone का आविष्कार अलेक्जेंडर ग्राहम बेल किसने किया था दोस्तों? Alexander Graham Bell. अगला, आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है? अगला हमारे दोस्तों आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है? तो दोस्तों आरबीसी का निर्माण अस्थि मज्जा में होता है। कहाँ होता है दोस्तों? अस्थि मज्जा में। आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है दोस्तों? अस्थि मज्जा में। आरबीसी का निर्माण अस्थि मज्जा में कहाँ होता है दोस्तों? अस्थि मज्जा में। उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर ताला उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर ताला उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश का अलीगढ़ नगर ताला उद्योग के लिए फेमस है। ताला उद्योग के लिए कौन सा शहर फेमस है दोस्तों उत्तर प्रदेश का? अलीगढ़। उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा ताला बनाने की कंपनी कहाँ है दोस्तों? अलीगढ़ में। कहाँ है? अलीगढ़।
महात्मा गांधी को अर्धनंगा फकीर किसने कहा था? महात्मा गांधी को अर्धनंगा फकीर किसने कहा था? तो दोस्तों महात्मा गांधी को अर्धनंगा फकीर जॉर्ज चर्चिल ने कहा था। किसने कहा था दोस्तों? जॉर्ज चर्चिल। यह उस समय उस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे। कौन थे दोस्तों जॉर्ज चर्चिल? ये उस टाइम ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे। बाहर महात्मा गांधी को अर्धनंगा फकीर जॉर्ज चर्चिल ने कहा था। किसने कहा था? जॉर्ज चर्चिल। ये कौन थे? उस टाइम के ब्रिटेन के प्रधानमंत्री। संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम महासचिव कौन थे? तो दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम महासचिव वेली। कौन था दोस्तों? त्रिगवेली। संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम महासचिव त्रिगवेली। कौन था दोस्तों? त्रिगवेली। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल, तो दोस्तों स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन। कौन था दोस्तों? लॉर्ड माउंटबेटन। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन। कौन था दोस्तों? लॉर्ड माउंटबेटन। स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल, स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल, तो दोस्तों स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल सी राजगोपालचारी थे। कौन थे दोस्तों? सी राजगोपालचारी। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन और स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल सी राजगोपालचारी। कौन थे दोस्तों? चक्रवर्ती सी राजगोपालचारी। ये स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल थे। कौन थे दोस्तों? प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल। कर्नवालिस द्वारा स्थायी बंदोबस्त की पद्धति कब लागू की गई थी? कर्नवालिस द्वारा स्थायी बंदोबस्त की पद्धति कब लागू की गई थी? तो दोस्तों कर्नवालिस ने 1780 में स्थायी बंदोबस्त की पद्धति शुरुआत की थी। कब की थी दोस्तों? उन्नीस सौ सत्रह सौ अस्सी में। दोस्तों इस सवाल में दो और सवाल पूछा जाता है। ये पूछा जाता है कि स्थायी बंदोबस्त की पद्धति किसने शुरू की थी? तो दोस्तों ये किया था कर्नवालिस ने। किसने किया था? कर्नवालिस ने। स्थायी बंदोबस्त की पद्धति कब शुरू की गई थी? तो 1780 में। समझ गए दोस्तों, स्थायी बंदोबस्त की पद्धति किसने शुरू किया था? कर्नवालिस। कब किया था? 1780 में। अगला, साइमन कमीशन कब आया था भारत? साइमन कमीशन कब भारत आया? साइमन कमीशन कब भारत आया? दोस्तों साइमन कमीशन 1928 में भारत आया था। कब आया था दोस्तों? 1928 में। साइमन कमीशन भारत कब आया था? 1928 में। जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था दोस्तों? जालियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 को हुआ था। जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था दोस्तों? कब हुआ था दोस्तों? 13 अप्रैल 1919 को। जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 को।
भाखड़ा नंगल परियोजना किस नदी पे है? अगला हमारा दोस्तों भाखड़ा नंगल परियोजना किस नदी पे है? दोस्तों भाखड़ा नंगल परियोजना सतलुज नदी पे है। किस पे है दोस्तों? सतलुज नदी पे। भाखड़ा नंगल परियोजना सतलुज नदी पे। हीराकुंड बांध किस राज्य पे है? हीराकुंड बांध किस राज्य में है? दोस्तों हीराकुंड बांध उड़ीसा न उड़ीसा राज्य में है। किस राज्य में है? उड़ीसा में। हीराकुंड बांध उड़ीसा राज्य में है, माही नदी पे। किस पे है दोस्तों? उड़ीसा में माही नदी। कौन सी नदी? माही। किस मच्छर के काटने से डेंगू ज्वार होता है? किस मच्छर के काटने से डेंगू ज्वार होता है? एंडीज मच्छर के काटने से डेंगू होता है। किस मच्छर से? एंडीज मच्छर से। किससे? एंडीज मच्छर। जल का अपेक्षित घनत्व कितना होता है? जल का अपेक्षित घनत्व चार डिग्री सेल्सियस होता है। जल का अपेक्षित घनत्व कितना होता है दोस्तों? चार डिग्री सेल्सियस। कितना होता है? चार डिग्री सेल्सियस। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। video कैसा लगा प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अपने अगले video में। आज के लिए इतना ही।